बाद जो एरा आता है उसको सेवनटीन फिफ्टी से लेकर एटीन ट्वेंटी वन तक हम उसको नाइनटीन्थ सेंचुरी कहते हैं। इसको हम Romantic Period भी कहते हैं। इस टाइम पर रोमांटिक एक मूवमेंट है जिसमें कि नए आए मतलब जो ऑगस्टन एज के जो नॉर्म्स थे उसको क्वेश्चन किया गया था कि कोई पोइट्री जो है ओल्ड स्टाइल में क्यों लिखी जानी चाहिए, उसके लिए रूल्स क्यों फॉलो किए जाने चाहिए, ऐसा कुछ लिखना चाहिए जो स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट हो, which is overflow of emotions, जैसे कि वर्ड Wordsworth ने कहा था। तो ऐसी पोइट्री लिखी जानी चाहिए जो पढ़ा लिखा नहीं है वो भी इंजॉय कर ले, और ऐसी पोइट्री लिखी जानी चाहिए जो कि दिल को छुए, बजाय इसके कि वो रूल्स एंड नॉर्म्स फॉलो करे। यानी कि सीख के, मतलब पोइट्री राइटिंग या लिटरेचर राइटिंग इज आर्ट, तो ये आर्ट जो है it should not be related to formal education. Art तो किसी जो नहीं भी सीखा है उसके भी साथ आर्ट हो सकती है, उसके पास हो सकती है। तो रोमांटिक मूवमेंट जो था दिस वाज अबाउट दिस। इसमें जो ख़ास राइटर पोएट्स हैं जिनको पिलर्स ऑफ रोमांटिक एरा कहते हैं वो हैं Keats, Wordsworth, Coleridge, Shelley and Blake. ये पांच poets, William Blake, Coleridge, P B Shelley, John Keats, William Wordsworth. और इसी एरा में जेन ऑस्टन ने भी लिखना शुरू कर दिया था, जो कि नॉवेल्स लिखती थी। तो नेपोलियन बोनापार्ट का राइज हो रहा था फ्रांस में, इंग्लैंड में पार्लियामेंट इस्टेब्लिश हो रही थी, किंग्स रूल को इतनी तवज्जो नहीं दी जा रही थी, मोनार्की हटाकर एक डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश हो रही थी। इसको हम Romantic Era भी कहते हैं। It was the golden era when knowledge was coming to us. Gothic age थी, इसमें पर्सनल फ्रीडम के ऊपर ज़्यादा जोर दिया जा रहा था, लिखने में भी और सोसाइटी में भी। इसके बाद का जो एरा है विच इज़ फ्रॉम 1800 टू 1900, इसको हम नाइनटीन सेंचुरी कहते हैं और प्री राफेलाइट एरा भी कहते हैं, जिसमें कि एक आ, मतलब कुछ नए स्टाइल्स डेवलप होने लगे थे। इसके मेन जो पोएट्स एंड राइटर्स हैं वो हैं Robert Browning, Dante Gabriel, Rossetti, Oscar Wilde, Dickens. और नया स्टाइल जो इस टाइम पे एस्टेब्लिश हुआ था प्री राफेलाइट एरा में, वो था ड्रामेटिक मोनोलॉग, यानी कि अकेले आ, मतलब मोनोलॉग डायलॉग होता है जो दो लोगों के बीच में होता है, और मोनोलॉग होता है जो एक ही व्यक्ति अपने ही मन से बातें कर रहा होता है। तो ये इकोनॉमिक टर्मोइल का पीरियड था इंग्लैंड में और ड्रामेटिक मोनोलॉग नाम की एक नई टेक्निक इस टाइम पे शुरुआत की गई थी, जिसमें कि बहुत सारे इस एरा को विक्टोरियन एज भी कहते हैं क्वीन विक्टोरिया यहाँ पे रीन कर रही थी। और यहाँ पर पावर के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट इस टाइम पे हो रहा था। लेबर इश्यूज रेज किए जा रहे थे, उनके वेजेस तय किए जा रहे थे, उनके वोटिंग राइट्स तय किए जा रहे थे। सिटी लाइफ डेवलप होने लगी थी रूरल लाइफ के बनस्बत अर्बन लाइफ एस्टेब्लिश होने लगी थी। एरिस्टोक्रेसी, क्योंकि जो लोग रॉयल मतलब फैमिली से बिलोंग करते थे, उनके यहाँ उनके वहाँ काम करते थे, वो लोग अब रिच हो रहे थे क्योंकि इंग्लैंड दूसरी कंट्रीज़ को कॉलोनाइज करने लगा था, उन पर राज करने लगा था। तो एरिस्टोक्रेसी बहुत स्ट्रॉन्ग डेवलप हो रही थी। और इसी टाइम पे एक बर्जुआ क्लास का राइज हुआ है, जो कि स्यूडो इंटेलेक्चुअल टाइप के लोग होते थे, जो कि बहुत ज़्यादा डिबेट करते थे और जो कि आम लोगों को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते थे। उनकी जो वो बोल देते थे स्यूडो इंटेलेक्चुअल टाइप लोग थे, चाहे उसमें बहुत ज़्यादा लॉजिक ना हो, लेकिन लोग उसे फॉलो करते थे। तो इसी टाइम पे डार्विन, गैलीलियो, ये लोग भी आए, साइंस भी डेवलप होने लगी थी और नई नई जगहें भी ये लोग तलाश रहे थे जहाँ पर कि अपनी कॉलोनीज एस्टेब्लिश कर सकें। ट्वेंटियथ सेंचुरी को हम एडवर्डियन पीरियड भी कहते हैं। नेक्स्ट किंग एडवर्ड, चौसर के ज़माने में भी एक किंग एडवर्ड द थर्ड राजा थे, इस ज़माने में भी एक किंग एडवर्ड थे। इस ज़माने के जो पोएट्स हमको बहुत ज़्यादा हम पढ़ते हैं वो हैं Yeats, T S Eliot, Virginia Woolf, Joseph Conrad और डी एच लॉरेंस। ये इंडस्ट्रियलाइजेशन का ज़माना था, इंग्लैंड में इंडस्ट्रियलाइजेशन एस्टेब्लिश हो रहा था, लोगों का मोनार्की पे से विश्वास उठ रहा था, डिस्टोपिया का एक आइडिया डेवलप हो रहा था। प्रोटेस्टेंट्स जो थे वो अब अपनी एक जगह बना रहे थे। एंटी गवर्नमेंट वॉर चालू थी, टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही थी, रिलीजन के ऊपर लोगों ने डाउट करना शुरू किया था क्योंकि साइंस के डेवलपमेंट्स के साथ साथ उनको ये पता चल रहा था कि उनकी जो रिलीजियस बुक है उसमें सब कुछ सही नहीं लिखा है, तो वो वर्ड ऑफ गॉड है भी कि नहीं, इस पे डाउट होना शुरू हो गया था लोगों को इंग्लैंड में। फ्री वर्स चालू हो गया था। फ्री वर्स की टेक्निक होती है जिसमें कि बहुत ज़्यादा राइम एंड रिदम को फॉलो नहीं करते, ब्लैंक वर्स में लिखते हैं। और stream of consciousness technique follow गई थी। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस का मतलब है कि जैसे जैसे दिमाग चल रहा है वैसे वैसे उसका कोई प्लॉट, उसका कोई कैरेक्टर फिक्स्ड नहीं है, जो दिमाग में आ रहा है वो लिखा जा रहा है। एक थॉट के बाद जो एक दूसरे थॉट की स्ट्रिंग बन जाती है, चाहे वो इंटर रिलेटेड हो या नहीं हो, उसको स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस कहते हैं। लोगों ने इंडिपेंडेंस डिमांड करनी शुरू कर दी थी, जो कॉलोनीज़ बनाई गई थी इंग्लैंड की, उन्होंने इंडिपेंडेंस डिमांड करनी शुरू कर दी थी। और विंस्टन चर्चिल वन इस टाइम पर अपनी जगह एस्टेब्लिश कर रहे थे। ये वो एरा है जबकि वर्ल्ड वॉर वन लड़ी जाने की तैयारी होनी शुरू हो गई थी। It was very close और जो वर्ल्ड वॉर वन लड़ी गई उस एरा को भी हम मॉडर्निस्ट एरा भी कहते हैं। तो इसको हम, ये जो एरा है एडवर्डियन पीरियड जो है ट्वेंटियथ सेंचुरी जिसको हम कहते हैं, ये मॉडर्निस्ट एरा कहलाता है, जिसमें कि रियलिज्म, रियल पिक्चर पेश की जाने लगी थी इंग्लैंड की, उसको ग्लोरीफाई नहीं करते थे। मोनार्की की दूसरे कंट्रीज़ पे आप राज करें, उनकी जगह हड़प लें, उनको एक्सप्लॉइट करें, जैसे इंडिया को ब्रिटिशर्स ने कॉलोनी बना लिया था अपना, इस चीज़ को ग्लोरीफाई करना बंद कर दिया गया था और इसकी सच्चाइयाँ सामने आने लगी थी, इसका जो परिणाम था वो सामने आने लगा था। और इस टाइम पर इन सब के चलते इंग्लैंड में भी बहुत ज़्यादा जो है डिप्रेशन और डिक्लाइन का एज चल रहा था। इसीलिए इस एरा में रियलिज़्म एक टेक्निक यूज़ की जाने लगी थी लिटरेचर में, जिसमें कि सही सही डिपिक्शन किया जाने लगा था, फालतू में ग्लोरिफिकेशन नहीं करते थे। और इस टाइम पे इंग्लिश एंड अमेरिकन लैंग्वेज जो है मिक्स्ड रूप।